हलो एवरिवन वेलकम टू किछन आफ एज आज मैं आपके लिए बहुत ही खुश्बुदार बिर्यानी मसाला की रेसिपी लेकर आई हूँ इस बिर्यानी मसाले से आपकी बिर्यानी हर बार बहुत ही अच्छी बनने वाली है तो चलते हैं शुरू करते हैं यह सारे खड़े मस में ली हुँ बिर्यानी मसाला बनाने के लिए छोटी इलाइची तीस पीसेस में ली हुँ जो है अबाउट 6 ग्रैम या फिर वन एनब आफ टेबल स्पून जाय फल वन अब पीस या फिर नौ ग्राम जावीत्री 1 अब टेबल स्पून या फिर 10 जीरा बूर फचीज कर म degust ने चीज़ो में सब्सक्राइब जीरा लिग स्ञे कशे माइज़ था। युख्स अ कि sonya अब गयांको अब गयां किसा अब गैस पे एक पैन चड़ा के अच्छे से पैन को ग्राम कर लेंगे पैन गरम हो जाने के बाद फ्लेम को पूरा लो कर लेंगे और सारे खड़े मसाले को पैन में डालेंगे पूरा लो फ्लेम में ही लगातार चलाते हुए इन सारे खड़े मसाले को कम से कम 10-15 सेकंड के लिए ड्राइ रोस्ट कर लेंगे हमें इसे बहुत लंबे टाइम तक dry roast करके इसका color change नहीं करना है हलका कुछ seconds के लिए dry roast करेंगे ताकि मसाले में अगर कुछ moisture content हो वो चला जाए लगातार मसाले को चलाते रहिएगा ताकि uniformly सारे मसाले dry roast हो और ये जलेना ये हो चुका है इसे लंबे टाइम तक करके इसका color change मत कीजेगा अब इसे एक plate में निकालके पुरी तरह से थंडा होने के लिए छोड़ देंगे मसाला थंडा हो चुका है तो सारे खड़े मसाले को हमें blending जामें डालेंगे तेज पत्तों को तोड़ के डालेंगे जाएफल और दालचिनी को हलका सा crush करके blending जामें डालेंगे बाकी के खड़े मसाले को ऐसे ही डाल देंगे जामें dry grind करेंगे और एक दरदरा सा powder बना लेंगे तो यहाँ पे हमारा बिर्यानी मसाला एकदम रेडी है बहुत ही खुशबोदार है और यहाँ देखिए कैसा दरदरा है इस तरह ही रखेगा पुरा fine powder मत बनाईएगा इसका airtight container में इसे भरके रखेगा इतना मसाला 3 kg चिकन के बिर्यानी के लिए perfect है एक केजी चिकन का बिर्यानी बना रहे हो तो दो टेबिल स्पून भरके इस मसाले से डाल दीजिएगा रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्स फो वाचिंग बाई